हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी गेहूँ के आटे और गोभी का चटपटा नाश्ता। आज मैं आपको इसको दो तरीके से बनाना बताऊँगी। आपको जो मेथड अच्छा लगे उस मेथड से आप इसको बना सकती हैं। और ये बहुत हेल्दी भी है क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स डाल के इसको बनाया है। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक गोभी ली है जिसको मैंने इस तरह से मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है और मैंने अच्छे से इसको गर्म पानी में धो लिया है ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। तो अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और ये मैंने यहाँ पर एक कद्दूकस लिया है। कद्दूकस हमें छोटे होल वाला लेना है। तो अब हम एक गोभी का टुकड़ा ले लेंगे और इसको इस तरह से इसमें ग्रेट करते जाएँगे। तो इस तरह से हम इस सारी गोभियों को ग्रेट कर लेंगे। हमें बिल्कुल इस तरह से इसको बारीक ग्रेट करना है। तो ये मैंने यहाँ पर सारी गोभियों को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। तो ये मैंने यहाँ पर एक अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको भी हम इसमें अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर ये अदरक को भी कद्दूकस कर लिया है। तो अब मैंने यहाँ पर एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है, ये इसमें डाल देते हैं। एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। सब्जियों को आप बारीक से बारीक काटें। थोड़ा सा बारीक कटी हुई मैंने यहाँ पर ये गाजर ली है। बारीक कटी हुई थोड़ी सी शिमला मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें दही डालेंगे। तो सबसे पहले हम सारी चीज़ों को दही में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर सारी सब्जियों दही को अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है, तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ पूरा आटा नहीं डालेंगे। आप आटे की जगह सूजी भी डाल सकती हैं या बेसन भी डाल सकती हैं। तो इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर देते जाएँगे। तो सब्जी में मॉइस्चर होता है, तो अब हम ज़रूरत लगेगी तभी हम इसमें पानी डालेंगे। तो इसी तरह से हम इसको मिक्स करते जाएँगे। और जो बाकी का बचा हुआ आटा है उसको भी हम इसमें एक साथ डाल देंगे। और ये मैंने यहाँ पर टोटल एक कटोरी इसमें आटा डाल दिया है, तो इसको भी हम अच्छे से इसमें मिला देते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने सारी चीज़ों को मिला दिया है। तो ये मैंने यहाँ पर आधा कप पानी लिया है। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसमें इसको अच्छे से मिलाते जाएँगे। और ये देखिए बैटर हमारा बन गया है। हमें बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी का इसका बैटर बनाना है। मैंने यहाँ पर आधा कप पानी लिया था, उसमें से भी कम पानी का इसमें बस यूज हुआ है। तो अब हम क्या करेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक तिहाई चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है बट इससे कलर अच्छा आएगा। आधी चम्मच गरम मसाला डालेंगे और एक तिहाई चम्मच जीरा डालेंगे और आधी चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। और इन सभी चीज़ों को भी अच्छे से हम इसमें मिला देंगे। और ये मैंने सारी चीज़ों को मिला दिया है।
तो ये मैंने यहाँ पर वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा लिया है, इसको डाल देते हैं और इसको भी हम इसमें मिला देंगे। तो ये बैटर हमारा बन गया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक अप्पम पैन रखेंगे और इसमें हम एक एक बूंद ऑयल डालेंगे और इनको अच्छे से हम इसमें इनको ग्रीस कर देते हैं मोल्ड को। और अब हमने जो बैटर लिया है उसमें से हम एक एक स्पून भर के हम बैटर डालेंगे और मोल्ड को अच्छे से भरते जाएंगे। हमें इनको बहुत ज़्यादा नहीं भरना है। तो इस तरह से हम सारे मोल्ड को भर देंगे। और ये मैंने सारे मोल्ड को भर दिया है। अब हम इनको कवर करके छः से सात मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं और गैस का फ्लेम हम बिल्कुल मीडियम ही रखेंगे। और छः से सात मिनट के बाद आप देख सकती हैं इनका कलर ऊपर से चेंज हो गया है। तो अब हम इनको एक फॉर्क की सहायता से सावधानी से पलट देंगे ताकि ये टूटे ना। तो आप देख सकती हैं इनका कितना अच्छा सा कलर आ गया है नीचे से। तो इस तरह से मैंने इनको पलट दिया है। तो अब हम इनको पाँच से छः मिनट के लिए फिर से पका लेते हैं। और पाँच से छः मिनट के बाद अब हम इनको फिर से चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए नीचे से भी अच्छे से सिक गए हैं। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। और ये मैंने सारे नाश्ते को बाहर निकाल लिया है। तो अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ इनको बनाने का। अगर आपके पास अप्पम मोड नहीं है तो आप कैसे इनको बना सकती हैं। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक तवा रखेंगे और उस पर हम आधी चम्मच ऑयल लगा देते हैं। ऑयल को अच्छे से इस पर फैला देते हैं। और अब हम बैटर में से एक एक स्पून भर के इसमें हम बैटर डालते जाएंगे और इनको हम इस तरह से गोल आकार देते जाएंगे। तो एक बार में जितने आ जाएं आप उतने डाल दें। तो इस तरह से मैंने इनको डाल दिया है। तो अब हम इनको कवर करके इस तरह से छः से सात मिनट के लिए पका लेंगे। और छः से सात मिनट के बाद अब हम इनको चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकती हैं इनका ऊपर से कलर चेंज हो गया, यानी कि नीचे से सिक गए हैं। तो अब हम इनको सावधानी से पलट देंगे। तो आप देख सकती हैं नीचे से कितना अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसी तरह से हम इनको दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। तो फिर से हम कवर करके छोड़ देते हैं। तो अब हम इनको फिर से चेक करेंगे। तो ये देखिए नीचे से भी अच्छे से सिक गए हैं। तो अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। और ये देखिए ये हमारे बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता बनके तैयार है। तो आप इसको टमाटो सॉस या हरी चटनी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत टेस्टी होते हैं खाने में। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।